Hello everyone, welcome to my kitchen. आज हम बना रहे हैं हेल्दी moong स्प्राउट्स की सब्जी। ये सब्जी बहुत ही हेल्दी होती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। moong स्प्राउट्स बनाने के लिए moong को पानी में भिगो लें आठ से दस घंटा और एक कपड़े में बांध के रखें चौबीस घंटे के लिए, तो आपके स्प्राउट्स भी इस तरह से रेडी हो जाएंगे। मैंने यहाँ पर एक कटोरी moong के स्प्राउट्स लिए हैं, इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसे थोड़ा पका लेंगे, इसे ओवर कुक नहीं करना है। मैंने एक पैन में पानी लिया है थोड़ा, इसे हम गर्म कर लेंगे। आप इसे प्रेशर कुकर में भी पका सकते हैं, लेकिन ये प्रेशर कुकर में बहुत ज़्यादा पक जाते हैं, इसलिए मैं इसे एक पतीले में पका रही हूँ। इसे हमें ओवर कुक नहीं करना है। पानी गर्म हो चुका है, इसमें मैंने सारे स्प्राउट्स डाल दिए हैं। इसे हम 10 से 15 मिनट तक कुक कर लेंगे। 10 मिनट बाद हम चेक करेंगे, हमारे स्प्राउट्स पक चुके हैं। ये स्प्राउट करी बहुत ही हेल्दी होती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। स्प्राउट्स अब पक चुके हैं। अब हम बघार की तैयारी करेंगे। ग्रेवी के लिए यहाँ पर मैंने प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, हरा धनिया और करी पत्ता लिया है। इसमें से मैं अदरक, लहसुन और थोड़ा प्याज, थोड़ा टमाटर और हरे धनिया का पेस्ट बना लूँगी और थोड़ा प्याज टमाटर हम तड़के के लिए रखेंगे। इसका अब हम एक पेस्ट बना लेंगे। मैंने यहाँ पर इसका पेस्ट बना लिया है। मैंने यहाँ कुछ मसाले लिए हैं, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, garam masala, राई जीरा, धनिया पाउडर। मैंने यहाँ पर चार चम्मच तेल लिया है, नमक लिया है और रोस्टेड पीनट पाउडर लिया है। कढ़ाई को गरम कर लेंगे और उसमें तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे। आप अपने हिसाब से इसमें तेल डाल सकते हैं। तेल को गर्म होने दें और उसमें एक चम्मच जीरा डालें और एक चम्मच राई डालें। राई और जीरे को थोड़ा तड़कने दें। थोड़ा सा करी पत्ता डालेंगे और कटा हुआ प्याज डालेंगे। मैंने यहाँ पर एक प्याज लिया था। थोड़ा हरा धनिया डालें, इससे सब्जी में बहुत अच्छा फ्लेवर लगता है। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। अब हम कटा हुआ टमाटर ऐड कर लेंगे। ये सब्जी मैं तीन से चार लोगों के लिए बना रही हूँ।
अब हम इसमें पेस्ट डालेंगे। अदरक, लहसुन, प्याज, टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप ये सब्ज़ी एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, आपको ज़रूर पसंद आएगी। यहाँ पर मैं दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, एक चम्मच garam masala डाल रही हूँ, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ और एक चम्मच हल्दी डाल रही हूँ। आप मसाले अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं। मूंग का टेस्ट मीठा होता है, इसलिए आप ये सब्ज़ी ज़्यादा मसालों के साथ बनाएं तो और भी अच्छी लगेगी। मिक्सी जार में थोड़ा पानी डालकर हम इसमें डाल देंगे। मसालों को अच्छे से पकने दें जब तक इसका तेल अलग नहीं हो जाता। एक चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। आप नमक अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं। हमारे मसाले यहाँ पर अच्छे से पक चुके हैं। इससे थोड़ा तेल भी अलग हो रहा है। अब हम मूंग डालेंगे। moong स्प्राउट्स ऑलरेडी पके हुए हैं। सब्ज़ी को ज़्यादा उबालना नहीं है। मैं यहाँ पर रोस्टेड पीनट पाउडर डाल रही हूँ। यह ऑप्शनल है, आपको पीनट पाउडर पसंद है तो आप डालें, अदरवाइज़ इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लें, थोड़ा हरा धनिया डालें। अब सब्ज़ी को हम पाँच मिनट उबलने देंगे। ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप इस सब्ज़ी को चावल के साथ या रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। हमारी moong स्प्राउट्स की हेल्दी सब्ज़ी बनकर तैयार है। Bye bye.